चलिए ये तो एक साइट था, मैंने इसको सेल किया था, इसका नाम था garbage disposal mag dot com, ठीक है। इसका मैं एक बार रीलोड करके आपको दिखाता हूँ। इसको सेल किए थे five thousand five hundred dollar तक। यहाँ पर देख सकते हो और एक साइट फ्लिप किए थे ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर, ठीक है। ये फाइव फिगर वाला जो साइट मैंने सेल किए थे सकते ये छः मेथड में यहाँ पर डिस्कस करूँगा। अगर इस मेथड को आप फॉलो करेंगे ना, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ आपको अच्छे नीच आप मिल, आपको मिल जाएगा। ये hello guys, welcome to Zahidul blogger YouTube channel. तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बोला था कि बहुत जल्द ही मैं blogging का जो प्रीमियम कोर्स यहाँ पर लाने वाला हूँ और वो भी फ्री होगा, ठीक है। तो मैं आज के वो दिन से स्टार्ट करने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, वो फ्री का जो blogging course है वो अभी मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। तो अगर आप नई हो यूट्यूब चैनल में तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को भी लाइक कर दो, ताकि blogging का जो पूरा सीरीज़ आपको वन बाय वन मिलता रहे। तो सीरीज़ को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने बारे में थोड़ी बहुत आपको बता दूं कि मेरा नाम इसके जाहिदुल इस्लाम, मैं इंडिया के वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता हूं और मैं 2017 में मैंने बीटेक कंप्लीट किए थे मैकेनिकल स्ट्रीम में। हालांकि मैकेनिकल स्ट्रीम एक अलग अलग डिपार्टमेंट है अभी जो मैं काम कर रहा हूँ उससे, ठीक है। जब मैंने इंजीनियरिंग स्टार्ट किए थे ना, तब मुझे आ, मालूम नहीं था कि कि मैं ऑनलाइन फील्ड में भी ऐसे भी आऊँगा, ठीक है। क्योंकि आ, स्टार्टिंग में आ, मैं जब स्टार्ट कर रहा था तब उतना भी नॉलेज नहीं था, ठीक है। तो चलिए कोई बात नहीं, तो मैं अपने पूरा जो एक्सपीरियंस है मैं आपको आपके साथ शेयर करते रहूँगा इस blogging course में। तो एक चीज़ है और भी आपका क्वेश्चन में होता है कि मैं अपने प्रीमियम जो blogging course फ्री में क्यों आपको यहाँ पर दे रहा हूँ, ठीक है। ये गुड क्वेश्चन है। देखिए, मैं जब 2014 में अपने blogging स्टार्ट कर रहा था ना और एसईओ में जो सीख रहा था, तब बहुत दिक्कत था, क्योंकि उस टाइम इतना रिसोर्स नहीं था कि मैं एसईओ सीख सकूँ, blogging कैसे कर पाऊँ, वो उसका कोई गाइड कहाँ से ले सकता हूँ, ठीक है। तो ये बहुत प्रॉब्लम था उस टाइम। तो इसीलिए मैंने डिसाइड किया कि मेरे जैसा और भी बंदा डेली के डेली यूट्यूब में सर्च कर रहा होगा, ठीक है। उस टाइम मेरे पास आ, उतना रिसोर्स नहीं था, बहुत स्ट्रगल करने के बाद मैंने एसईओ के सीखा हूँ और blogging कर रहा हूँ। तो इस वीडियो का और इस blogging course का एक ही मतलब है कि उस पर्सन को हेल्प हो जाए जो कि बहुत दिन से यूट्यूब में सर्च कर रहे हैं कि उसको एसईओ कैसे करना है, blogging कैसे करना है, फ्रीलांसिंग कैसे करना है, ये सारे के सारे प्रॉब्लम जो है ना वो दूर हो जाए। क्योंकि देखिए मैं उस फील्ड से गुजर गुजरा हूँ, ठीक है। तो मुझे बहुत अच्छे तरीके से मालूम है, क्योंकि उस फील्ड में मैं जब आ, स्टार्ट कर रहा था ना, मेरा आ, मैं तो थोड़ी बहुत यहाँ पर गूगल में इंफॉर्मेशन जब सर्च कर रहा था तो उसमें क्या होता है कि आ, उतना हिंदी में रिसोर्स नहीं था ना, तो बहुत प्रॉब्लम होता था। तो इसीलिए मैंने फॉरेन लैंग्वेज में जो ट्यूटोरियल था उसको फॉलो कर रहा था। उसमें प्रॉब्लम यही होता कि उसका जो लैंग्वेज था ना इंग्लिश का, वो कैप्चर करने में बहुत दिक्कत होता था। और उसका और एक प्रॉब्लम था कि उसका कोई कंप्लीट गाइड कोई नहीं देता, ठीक है। थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन देते ही वो लोग कोर्स सेल करने लगते हैं। तो इसीलिए इस वीडियो को और इस चैनल को मैं ग्रो कर रहा हूँ ताकि मेरे जैसा आदमी ऑनलाइन जर्नी स्टार्ट करना चाहता है उसका कोई प्रॉब्लम ना हो और मैं उसको पूरा गाइड करूँगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। मेरा एक यूट्यूब यूट्यूब के साथ साथ टेलीग्राम का चैनल है, आप उस पर ज्वाइन कर सकते हो और आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी प्रॉब्लम हो उसमें शेयर करना और मैं हंड्रेड परसेंट उसको हेल्प करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो, तो आपको दिखाता हूँ कि blogging करते हुए मैंने साइट को फ्लिप करते टाइम कितने सारे इनकम किए थे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि एक साइट था, मैंने इसको सेल किया था, इसका नाम था ये garbage disposal Mac dot com, ठीक है। इसका मैं एक बार रीलोड करके आपको दिखाता हूँ। इसको सेल किए थे five thousand five hundred dollar तक, ठीक है। तो आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि इतना अमाउंट मैंने जब आ, अपने बैंक में ट्रांसफ़र किए थे ना, कितना आ, कितना फीलिंग्स था वो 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 फीलिंग्स जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं ना वही समझ सकते हैं और कोई नहीं, ठीक है। तो ये तो एक छोटी इनकम था, मैं इससे भी बड़ा आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो और एक साइड फ्लिप किए थे ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर, ठीक है। ये फाइव फिगर वाला जो साइट मैंने सेल किए थे, इस इस साइट को मेन थीम था कि अमेजन एफिलिएट करो, उसके साथ साथ गूगल एडसेंस था, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि उस टाइम इस साइट में कितना इनकम हो रहा था, six hundred thirty four dollar, ठीक है। तो इसमें पूरा डिस्क्रिप्शन था, क्या क्या साइड में डिटेल्स था, ठीक है। तो यहाँ पर आके आप देख सकते हो, इसमें अमेजन एफिलिएट का इनकम की मैंने अटैच किए थे, उसको डाउनलोड करके एक बार देख लेते हैं कि कितना इनकम हो रहा था।
अच्छा, ये वीडियो आप प्ले करके देख सकते हो। अच्छा, ये एक वन मिनट के वीडियो था, तो उसमें मैंने देखा था कि मंथ में कितना इनकम हो रहा था। आप देख सकते हो कि one thousand seven hundred sixty four dollar एक मंथ में इनकम हुआ था। उसके बाद एट हंड्रेड डॉलर, ठीक है। तो इस, इस ऐसे इनकम होता था उस साइड में, नाइन हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो अब डिफरेंट कंट्री का इनकम था। तो मेरा इस, इस वीडियो का यही मतलब है, इसको एक आइडिया मिल गया होगा कि मेरे मेथड को क्यों फॉलो करोगे, ठीक है। तो मैं एक भी पैसा आपसे नहीं लूँगा, ठीक है। ये पूरा totally free of cost course होगा और मैं आपको Step By Step गाइड करते रहूँगा, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा जो पहले साइट था 2015 में, यहाँ पर देख सकते हो कि एमरसन ब्लॉग नाम के एक साइट था, ठीक है। तो जब आ, उसको आर्काइव में यहाँ पर देख सकते हो 2015 का फरवरी सेकेंड में आ, इस, इस, इसका साइट ऐसे कुछ था, ठीक है। तो आप देख सकते हो इसमें जो मैं उस टाइम सीखता था ना उस पर अप्लाई करता था, क्योंकि ना तो मेरा इंग्लिश का कुछ नॉलेज उतना भी नॉलेज था ताकि मैं अच्छे खासे कंटेंट लिख सकता हूँ, और ना ही मेरे पास उतना रिसोर्स था कि अच्छे खासे इशू कैसे करूँ, नीच कैसे फाइंड करूँ, ये जानता था, ठीक है। तो लैक ऑफ नॉलेज की वजह से मेरे बहुत सारे प्रोजेक्ट फेल भी हो गया, ठीक है। तो आपका प्रोजेक्ट फेल हो गया तो आप होपलेस मत होना, क्योंकि देखिए अगर आप एक नई चीज़ सीखना चाहते हो तो उसमें अगर थोड़ी बहुत आपके मिस्टेक नहीं होगा ना तो आप लर्न नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो आपको मिस्टेक होना ही, मिस्टेक करना ही पड़ेगा। मिस्टेक आप थोड़ी बहुत करेंगे तभी आपको फार्मूला और टैक्टिस मिल, आपको जानने को मिलेगा, ठीक है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि देखिए मेरा दो तीन साइट है और एक साइट था, ये आपको दिखाता हूँ, ये गारमेंट न्यू फिफ्टीन, इसके बारे में मैं अभी डिस्कस करूँगा। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि ये साइट ऐसे दिख रहा था, तो आप देख सकते हो कि इसका लोगो मैंने कैसे डिज़ाइन किए थे, ठीक है। तो उस टाइम क्या करता था कि साइट के डिज़ाइन के ऊपर मैं ज़्यादा फोकस कर रहा था, ठीक है। तो मैं यही सोच रहा था कि अगर एक विजिटर ने मेरे website में आएंगे, उसका लोगो अगर अच्छे नहीं लगेंगे तो website को स्किप कर देगा। अगर अच्छे कंटेंट का डिज़ाइन और साइट का डिज़ाइन नहीं होगा तब वो अच्छे उस साइट को भी स्किप कर सकता है। तो ठीक है, तो कंटेंट और कीवर्ड के अलावा और जितने भी सारे चीज़ था ना उस पे ऊपर मैं फोकस कर रहा था। तो इसीलिए दो तीन प्रोजेक्ट मेरा पहले का वो फेल हो गया। आप देख सकते हो ये सारे के सारे टॉपिक के ऊपर मैं डिस्कस कर रहा था, ठीक है। हाँ, free web web directory submission site, ठीक है। तो ये प्रोजेक्ट फेल हो गया। तो उसके बाद मैंने फिर और एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किए थे, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये गारमेंट न्यू फिफ्टी टू एल एम, ये एक डैश कैम है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो कि अमेजन में बहुत अच्छे खासी इसका सेल है। तो ये एक नीश मैंने फाइंड किए थे एक ट्रेनिंग के थ्रू, ठीक है। मैंने एक एक मोटिवेटर्स और कोचिंग कह लो उसको, तो उसको मैंने जब पे किए थे इस इस एसईओ सीखने के लिए, तो वो वो क्या किए थे कि चालीस पचास बंदा के लेके एक ट्रेनिंग दे रहा था। तो उस टाइम क्या होता था कि वो जो ट्रेनिंग देता था ना, उसके साथ साथ वो असाइनमेंट भी देता था कि आज जिसके टॉपिक के ऊपर डिस्कस हो उसको असाइनमेंट असाइनमेंट के थ्रू हम लोग उसको रेडी करें, ठीक है। तो जब उसको उस टाइम क्या होता था कि जो Niche research का जो टॉपिक था ना, उसको Niche research कर, फाइंड करने के लिए थोड़ी बहुत आइडिया हम लोगों को दे दिए थे, तो उसी को लेके ही मैंने इस नीश को फाइंड किए थे। तो हालांकि ये एक रॉन्ग नीश था, ठीक है। रॉन्ग नीश का मतलब है मैंने जो डोमेन ही लिया था वो टोटली रॉन्ग था, क्योंकि आप देखिए मैंने जो डोमेन लिए थे ना वो एक सिंगल प्रोडक्ट के नाम पे ऊपर डोमेन ले लिए थे, ठीक है। तो उस मेंटर ने मुझे सिर्फ यही कहा था कि हाँ आपका आ, क्या बताऊँ, हाँ आपका डोमेन बहुत अच्छा है, आपका नीश बहुत अच्छा है, ठीक है। मैं सिर्फ वो सुनकर ही आ, बहुत एक्साइटेड हो गया था, हाँ मेरा एसईओ सीखना मैंने जो सीख रहा था वो अच्छा है, ठीक है। तो ऐसे सारे क्वेश्चन मेरे मन में था वो क्लियर हो गए थे कि हाँ मैंने एसईओ अच्छे तरीके से सीख लिया, क्योंकि नीश फाइंड करना, और मेरा जो मेंटर था वो कह रहे कि हाँ आपने अच्छा नीश फाइंड कर लिया, तो इसीलिए मैंने क्या किया कि हाँ एकदम श्योर हो गया तो मैं एसईओ सीख गया, ठीक है। तो वो क्या हुआ कि कुछ दिन बाद मेरे दिमाग में ये आया कि मैंने तो सिर्फ एक सिंगल प्रोडक्ट के ऊपर कंटेंट, सिंगल प्रोडक्ट के ऊपर मैंने एक वेबसाइट रेडी किए थे ना, तो उसके अलावा और उसमें क्या कंटेंट डाल सकता हो, ठीक है। तो देखिए ये ये सिर्फ एक सिंगल प्रोडक्ट था और उस टाइम उतना भी आइडिया नहीं था इस सिंगल प्रोडक्ट के अंदर भी हम लोग कंटेंट लिख सकते हैं। जैसे कि इस आ, इस इस प्रोडक्ट के कोई प्रॉब्लम हो सकता है, उसका कोई बैटरी का इशू हो सकता है, डिस्प्ले का इशू हो सकता है, ठीक है, उसमें कोई टेक्निकल फॉल्ट हो सकता है। तो उसके बारे में मैं डिस्कस अगर करूँ करता था तो अच्छी खासी रिजल्ट मिलता था। लेकिन वो क्या हुआ कि मेरे कुछ नॉलेज ही नहीं था, ठीक है, कुछ नॉलेज नहीं था, इसीलिए मैं उस प्रोजेक्ट को वहीं पर स्टॉप कर दिया, ठीक है। 2015 से स्टार्ट करके 16 तक एक साल बहुत मेहनत किए थे इस साइट के ऊपर। बहुत मेहनत करने के बाद इस कंटेंट को लिखा था, ठीक है, उसका एसईओ किए थे, उसका लिंक बिल्डिंग मैंने किए थे, ठीक है। ता उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो एक अच्छे खासे डिज़ाइन भी मैंने यहाँ पर किए थे, ठीक है। तो एज ए मैंने पहले बोला था कि मैं कंटेंट और नीश के ऊपर उतना फोकस नहीं देता था जितना टाइम देता था वेबसाइट को डिज़ाइन करने में। तो ये एक मेरा फेल्ड प्रोजेक्ट था, ठीक है। तो मैं ऐसे ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए अगर इस थोड़ी बहुत अगर मिस्टेक मैं नहीं करता था ना तो आज इस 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 पोजीशन में कभी नहीं आता, ठीक है। तो फेल्ड हो गया, उसके साथ साथ मैंने कुछ नए सीखा, इसमें कुछ प्रॉब्लम था जो फर्दर में अपने प्रोजेक्ट के ऊपर अप्लाई नहीं किया, ठीक है। तो उसमें अच्छे खासे टेक्निक अप्लाई किया, उसको फॉलो किया अच्छे तरीके से, एसईओ अच्छे तरीके से किया, तभी अच्छे खासे रिजल्ट मिलते रहा। तो मैं इस चैनल में यही डिस्कस करूँगा कि आप कौन सी चीज़ पर ऊपर काम करो और कौन सी चीज़ पर ऊपर काम नहीं करो, ठीक है। तो देखिए अगर आप भी मेरे जैसा उस फेज़ में अभी हो, ठीक है, जैसे 2014 के फेज़ में था, ठीक है, मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ, ठीक है, डोमेन कहाँ से फाइंड फाइंड करूँ और क्या बताऊँ, कीवर्ड कैसे फाइंड करूँ, एक niche, micro niche, sub niche कैसे हम लोग फाइंड कर सकते हैं, ठीक है, एक कीवर्ड रैंक करेगा या नहीं करेगा, ये सारे के सारे जो डाउट अभी अभी आपके अंदर है ना, उस टाइम मेरे भी अंदर था, ठीक है। तो उस टाइम मेरे को गाइड करने वाला कोई नहीं था, ठीक है। तो इसीलिए मैं इस चैनल को चैनल में इस टाइप का वीडियो डाल रहा हूँ और blogging का जो फ्री कोर्स है पूरा टोटली फ्री में आपको साथ शेयर कर रहा हूँ, ताकि आप अपने blogging स्टार्ट कर सकते हो और इनकम भी कर सकते हो, ठीक है। तो आप अगर इनकम करने के बाद मेरे से शेयर करोगे ना तो मुझे बहुत सारे मोटिवेट मिलेगा, ठीक है। तो आपका मोटिवेशन के लिए ही मैं इस चैनल को रेडी कर रहा हूँ और इस वीडियो को आपके सामने लेके आ रहा हूँ, ठीक है। अभी आप देख सकते हो कि इंडिया में अभी चार बजे, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि फुल नाइट काम करने के बाद भी आप लोगों के लिए मैं टाइम निकाला, ठीक है। तो अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो बहुत दुख मिलेगा, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि मुझे मोटिवेट मिलते रहे। और प्लीज़ इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपका जो क्वेश्चन है आप उसको शेयर कर सकते हो। और हाँ, मेरा एक Telegram Channel में है, मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो और आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप उसमें शेयर करो, कोई डाउट, कोई भी डाउट हो आप उस पर शेयर करो और मैं हंड्रेड परसेंट आपको हेल्प करूँगा अपने तरीके से, ठीक है।
हाँ, एक भी चीज़ एक भी पैसे आपको देने की ज़रूरत नहीं है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। मैं आपके साथ हूँ, आप काम करते रहो, क्योंकि मेरे टाइम में मैंने जो प्रॉब्लम फेस किए थे, जो हार्ड वर्क किए थे ना, जो क्या बताऊँ, मेरा जो प्रोजेक्ट फेल हुआ था, मैं नहीं चाहता कि उसी टाइप का पेनफुल टाइम किसी और को मिले, ठीक है। तो आप लोगों को आइडिया हो चुका होगा कि फाइट साइट फ्लिप करते हुए हम लोग कितने सारे इनकम कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं अपना जो Niche research वाला जो सेगमेंट है आज का उसको। अच्छा, तो नीश आइडिया हम लोग कैसे जनरेट कर सकते हैं, ये छः मेथड में यहाँ पर डिस्कस करूँगा। अगर इस मेथड को आप फॉलो करेंगे ना, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ आपको अच्छे नीश आप मिल, आपको मिल जाएगा। ये जो सिक्स मेथड यहाँ पर डिस्कस करूँगा ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, आपको एक भी पेड टूल यूज़ करने का ज़रूरत नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेथड वन से। तो सबसे पहला मेथड है कि ब्रेनस्टॉर्म योर टॉपिक, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि आप एक टॉपिक को अपने दिमाग से फाइंड करके गूगल में सर्च करो, ठीक है। तो मान के चलो अभी मैं लैपटॉप के सामने हूँ, ठीक है। तो मेरे दिमाग में लैपटॉप के रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो सकता है, ठीक है। तो मैं सिर्फ गूगल में सर्च करूँगा लैपटॉप, ठीक है। तो लैपटॉप सर्च करने के बाद गूगल हम हमको सजेस्ट दे, सजेशन देगा कि उसके साथ साथ और की भी वर्ड ऐड कर सकते हो जो कि गूगल में सर्च हो रहा है, ठीक है। तो मैं कुछ कुछ भी वर्ड यहाँ पर जस्ट टाइप कर सकते हो, जैसे कि देखिए आप यहाँ पर देख सकते हो, आप क्यू से टाइप किया और यहाँ पर आ गया laptop Q R code reader, laptop Q R code scanner, ठीक है। तो क्यू आर कोड स्कैनर अगर हम लोग इसको सर्च करेंगे ना, तो ये जो एक एक नीश का आइडिया हम लोग को मिल गया, ठीक है। ये क्यू आर कोड स्कैनर हो सकता है एक नीश, ठीक है। तो ये नीश क्या है मैं इस आपको एक डिस्कस कर दूं। ये नीश है कि एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आप अपने वेबसाइट में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये जो टॉपिक है, ये जो आपका एक्सपीरियंस है, इसको हम लोग नीश कहेंगे, ठीक है। अगर आप एक इंजीनियर हो, आप एक अगर डॉक्टर हो, तो आपका डॉक्टरी के जो एक्सपीरियंस है, आपका इंजीनियरिंग का जो एक्सपीरियंस है, अगर आप अपने वेबसाइट में उसको शेयर करोगे तो उसको हम लोग नीश कहेंगे। एक पर्टिकुलर कैटेगरी के ऊपर आप फोकस करके अपना कंटेंट डालेंगे, अपना एक्सपीरियंस शेयर करोगे, ठीक है। तो नीश का यही मतलब है कि आप एक पर्टिकुलर सेगमेंट और कैटेगरी के अंदर आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करोगे, हम लोग उसको नीश कहते हैं।
तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रहे हैं कि एक नीश आइडिया हम लोगों को गूगल से मिल जाए, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर Q R code desktop reader, Q R code for for Windows ten, ठीक है। तो ये क्यू आर कोड हम लोग यहाँ पर सिर्फ लैपटॉप फाइंड टाइप करते हुए एक क्यू आर कोड के बारे में हम लोग को आइडिया गूगल दे दिया, ठीक है। तो हम लोग इसको क्यू करके उसको फाइंड किए थे तो उसको छोड़ देते और कुछ भी टाइप कर सकते हैं कि यहाँ पर देखिए लैपटॉप रिपेयर, ठीक है। तो हम लोग आर के छोड़ के टी भी टाइप कर सकते हैं, लैपटॉप टू मॉनिटर, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो कि लैपटॉप टू मॉनिटर एडाप्टर, ठीक है। तो ये एडाप्टर एक नीश हो सकता है जो कि हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हाँ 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 अच्छा, तो laptop to monitor adapter, laptop monitor cable type, ठीक है। तो ये एक नीश का आइडिया हम लोग को मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो हम लोग इसको अगर सर्च करेंगे ना, यहाँ पर देख सकते हो डिफरेंट टाइप का जो एडाप्टर है ना उसका आइडिया हम लोग को मिल गया। तो ये अगर हम लोग इसको छोड़ के सिर्फ ये देखिए adapter for monitor to laptop, adapter to connect laptop, adapter to convert, ठीक है। तो हम लोगों का नीश हो सकता है एडाप्टर। तो एडाप्टर के अंदर जितने भी सारे टॉपिक होगा, ठीक है, तो हम लोग उसको फर्दर एनालिसिस करके एक माइक्रो नीश फाइंड करेंगे, समझ गए। तो एडाप्टर एक बड़ा नीश होगा, ठीक है। तो बड़ा नीश के अंदर हम लोग छो, जो छोटी नीश होगा, माइक्रो नीश होगा, उसको फाइंड करते हुए उसको कीवर्ड, उसका कीवर्ड लेके हम लोग ब्लॉग में पब्लिश करेंगे, ठीक है। तो अभी तो हम लोग नीश फाइंड करेंगे, तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, माइक्रो नीश फाइंड करेंगे। तो माइक्रो नीश फाइंड करने से पहले हम लोग को नीश का नीश मिलना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग क्या अभी फाइंड कर रहे हैं, नीश फाइंड कर रहे हैं, ताकि उसके अंदर उसके डीप में चले जाके हम लोग उसका नैरो कैटेगरी और नीश को फाइंड कर सकते हैं, जिसको हम लोग माइक्रो नीश कहेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि एडाप्टर के अंदर हो सकता है कि एक माइक्रो नीश हो सकता है, एडाप्टर फॉर मॉनिटर, यहाँ पर देख सकते हो कि adapter monitor to laptop to H D M I to computer to U S B to microphone to cord, ठीक है। तो ये डिफरेंट टाइप का इंफॉर्मेशन यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर सकते हैं अगर हम लोग एक एडाप्टर के अंदर एक ब्लॉग बनाएं, ठीक है। तो ये ब्रेनस्टॉर्मिंग के थ्रू आपको आइडिया मिल गया होगा, ठीक है। तो और मैं आपके सामने यहाँ पर दिखाता हूँ कि अब यार हम लोग, मेरे पास एक बॉस का हेडफोन है, तो मैं देखता हूँ कि बॉस ईयरबड, ठीक है। तो ब्लॉग ईयरबड्स, अच्छा यहाँ पर देख सकते हो कि गूगल यहाँ पर सर्च कर रहे हैं blog Bose ear earbuds flashing red and white. तो इसका मतलब है कि बॉस ईयरबड के जो प्रोडक्ट है ना, तो उसमें कुछ प्रॉब्लम होता है जिसके बारे में गूगल में पीपल आर सर्चिंग फॉर, राइट, ठीक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि ईयरबड्स के अंदर, ठीक है, देखिए बॉस बॉस एक बेहद बहुत बढ़िया कंपनी है, ठीक है, तो उसके अंदर आ गया कि ईयरबड, तो बॉस का एक प्रोडक्ट आ गया ईयरबड्स, ठीक है, तो ईयरबड्स के अंदर जितने भी सारे प्रॉब्लम होगा तो हम लोग उसमें डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। ये आइडिया आपको मिल गया होगा कि एक यहाँ पर देख सकते हो बॉस ईयरबड टू, ठीक है, Bose sports earbud flashing return white, तो ये डिफरेंट टाइप का जो क्वेश्चन है ना गूगल में सर्च होते रहते, तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, ब्रेनस्टॉर्मिंग करके इसको आइडिया जनरेट करते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर अगर देखेंगे ना तो यहाँ पर यहाँ पर आइडिया मिल गया how to fix Bose QC, देखिए ये एक नया कीवर्ड आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब है कि हम लोग अगर बॉस ईयरबड्स के अंदर एक नीश बनाएंगे ना तो उसके अंदर एक बहुत सारे कीवर्ड को हम लोग टारगेट कर सकते हैं। तो ये जो नीश ये जो नीश है ना, इसी को हम लोग लेके चलेंगे अपने फर्दर प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो ये हो गया कि ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हुए हम लोग एक कीवर्ड और एक, एक नीश को कैसे फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके मन में जो भी हो, ठीक है, आप जो भी कुछ टाइप कर सकते हो। मैं यहाँ पर देख सिर्फ टू टोन ईयरबड्स, ठीक है, तो हम लोग का यहाँ पर देख सकते हो कि टोन ईयरबड्स, हम लोग सिर्फ ईयरबड्स के अंदर ही हम लोग साइट को बिल्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो ईयरबड हम लोगों का नीश हो गया, तो इसके अंदर हम लोग माइक्रो नीश फाइंड करेंगे। तो माइक्रो नीश फाइंड करने से पहले हम लोग का नीश तो फाइंड करें। तो आपका काम यही होगा कि आप एक सीट एक्सेल सीट बनाएंगे, उसमें जितने भी सारे आपको नीश का आइडिया मिलते रहेंगे ना, तो उसको वन बाय वन उसको पुट करते रहना, ठीक है। और फर्दर मैं जो वीडियो बनाऊंगा कीवर्ड रिसर्च के, तो आप उस नीश को लेके फर्दर एनालिसिस करके कीवर्ड को फाइंड करेंगे। तो मेरे साथ साथ आप भी काम करते रहो, ताकि मैं जो blogging का जो course यहाँ पर यहाँ पर डाल रहा हूँ ना, आपको पूरा बेनिफिट मिल सके, ठीक है। तो देखिए मेरे टाइम तो मेरे टाइम में तो इतने सारे रिसोर्स नहीं था ना, तो आपके सामने ये सारे रिसोर्स मैं फ्री में दे रहा हूँ, तो उसका वैल्यू आप कीजिए, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए, ताकि मुझे मोटिवेट मिलते रहे कि मैं इस टाइप का अच्छे खासे वीडियो आपके लिए बनाते रहूँ, ठीक है। तो ये हो गया हम लोगों का पहला मेथड। अच्छा, तो उसके बाद आता है कि मेथड टू। ये मेथड टू क्या है कि हम लोग फाइवर में जाके एक निश का आइडिया फाइंड कर सकते हैं। तो क्या वो वो क्या होता है, हम लोग फाइवर में चले जाते हैं। तो ये देखिए, ये मेरा ये सारे के सारे जो यहाँ पर एक मेथड शेयर करूँगा ना, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं उस पर काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कंटेंट राइटर का जो प्रोफाइल है उसमें विजिट करेंगे, क्यों? क्योंकि कंटेंट राइटर जब क्लाइंट के लिए कंटेंट लिख कर डिलीवर करते हैं ना, तो उसके साथ साथ वो सैंपल और उसका स्क्रीनशॉट देता है, ठीक है। हम लोग उस स्क्रीन उस स्क्रीनशॉट उस कंटेंट को देख के हम लोगों का नीश का आइडिया मिल सकता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग करेंगे कि कंटेंट राइटर, हम लोग इस कीवर्ड को लेकर सर्च करेंगे ताकि हम लोग का जो आ, आ, जो गिग यहाँ पर शो हो ना फाइवर में, तो उसमें से कंटेंट क्लाइंट के लिए लिख रहा है उसी का सैंपल हम लोग देख सके। तो चलिए इसको हम लोग पहले देख लेते हैं। अच्छा, तो हाँ, एक चीज़ आपको बता दूं कि उस गिग को आप सर्च करो, उस गिग को आप फॉलो करो जिस गिग का अच्छे खासे रिव्यू हो, ठीक है। ज़्यादा रिव्यू होगा तो कंटेंट का सैंपल भी बहुत ज़्यादा होगा और कंटेंट का सैंपल ज़्यादा होगा तो हम लोगों का नीश फाइंड करने में आ, बहुत आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका रिव्यू बहुत ज़्यादा है, ठीक है, सेवन हंड्रेड टू। तो हम लोग उसको देख के फर्दर एनालिसिस करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि अच्छा, यहाँ पर देख सकते हो, अच्छा इसमें कुछ नहीं है, अच्छा इसमें अनटाइटल, नीचे आगे स्क्रॉल करके देखेंगे कुछ है या नहीं। अच्छा, ये फॉरेन लैंग्वेज है। अच्छा, वेडिंग वेन्यू एक एक कंटेंट के एक क्लाइंट ने इसी के ऊपर कंटेंट लिखने के लिए कहा था, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर वो एज ए सैंपल यहाँ पर और एज ए प्रूफ यहाँ पर ऐड किए। तो इस पे उसके बाद और एक देखेंगे incredible people caring for those need during Covid, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कोविड एक नीश आइडिया हो सकता है, ठीक है। हालांकि ये बहुत हाईली कॉम्पिटिटिव नीश है, तब कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन हम लोग का आइडिया मिल गया ना, ये भी एक नीश है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे फिर से। अच्छा अच्छा, ये आप देख सकते हो कि how to choose a barbecue और प्लांचा, ठीक है। तो ये बारबेक्यू, ये एक नीश का आइडिया मिल गया आपको, ठीक है। तो बारबेक्यू क्या है, तो हम लोग यहाँ पर गूगल में सर्च करेंगे ना। अच्छा, हम लोग उसके साथ साथ बारबेक्यू रेसिपी, हो सकता है आप बारबेक्यू रेसिपी के ऊपर ही एक नीश बिल्ड करके उसमें कंटेंट डालते रहो, ठीक है। ये बारबेक्यू रेसिपी एक नीश हो सकता है, समझ रहे हो ना। मैं मैं, मैं जो आपको बता रहा हूँ, आई होप कि आपको समझ हो चुका होगा कि मैं नीश के बारे में क्या बोल रहा हूँ, ये नीश क्या है, कीवर्ड क्या है, आपको ये आइडिया पूरा क्लियर हो गया होगा। क्योंकि देखिए नीश के अंदर हम लोग जब कंटेंट को राइट करेंगे ना, तब हम लोग को कीवर्ड लगेगा, उसके पहले हम लोग को कीवर्ड का कोई ज़रूरत नहीं। हम लोग अभी सिर्फ नीश, एक कंटेंट, एक वेबसाइट को रेडी करने के लिए उसको जो कीवर्ड है ना उसको फाइंड बाद में करेंगे, लेकिन हम लोग उसको नीच को पहले फाइंड करेंगे, किस टॉपिक के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हम लोग का एक टॉपिक मिल गया, एक नीच मिल गया कि बारबेक्यू रेसिपी। तो इसके अंदर बहुत सारे यहाँ पर देख सकते हो कि for chicken, for ground beef, ठीक है। तो आ, इसके अंदर भी अब सब नीच होगा, तो हम लोग बाद में उसको डिस्कस करेंगे, अभी सिर्फ हम लोग नीच फाइंड कर रहे हैं। अच्छा, तो ये हम लोग का एक आइडिया मिल गया होगा। अच्छा, इसमें तक रिज्यूम टेम्पलेट, ये भी अच्छा अच्छा खासा हो सकता है नीच, हम देख सकते हैं रिज्यूम टेम्पलेट, बहुत सारे टेम्पलेट ऐसे होते हैं कि गूगल में हम लोग सर्च करके। अच्छा, यहाँ पर resume template for good dogs, for free, for high school student, या देख सकते हैं फॉर कॉलेज स्टूडेंट, ठीक है। तो रिज्यूम टेम्पलेट के अंदर हम लोग एक नीच साइट बना सकते हैं जिसके अंदर हम लोग इस टाइप का कीवर्ड को टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके सामने मैं आपको दिखा रहा हूँ। अच्छा, इसके बाद है कि how to can use the derbies removal, ठीक है। तो एक जंक रिमूवल टाइप का कोई सर्विस होगा, इसको छोड़ देते हैं। अच्छा, ये एक जिउ जित्सु डॉक्यूमेंट्री, ये देखते हैं कि है क्या जिउ जित्सु, जिउ जित्सु। अच्छा, एक गेम है, ओके। तो आपको एक निश का आइडिया मिल गया होगा, अच्छे, ठीक है। तो आपके सामने मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखिए, इस निश के अंदर है बहुत सारे कीवर्ड है, बहुत सारे निश है, ठीक है। इसके अंदर नैरो निश होगा, तो आप इस निश को लेके फर्दर एनालिसिस करोगे ना तो अच्छा खासा निश आपको मिल जाएगा इसमें से, ठीक है। तो आपके सामने मैं लाइव दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो कोई यहाँ पर अ, कोई भी चीज़ हाइड नहीं कर रहा हूँ, ये पूरा लाइव आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको पूरा आइडिया क्लियर हो जाए कि एक नीच कैसे फाइंड कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। इसमें बहुत सारी आ, ऐसे सैंपल होगा, मेड, मेडिकल बेनिफिट्स, ठीक है। तो मेडिकल बेनिफिट्स क्या बेनिफिट दे रहा है एक में देखिए, मेडिकल बेनिफिट कैनबिस स्मोकिंग, ठीक है। तो इसके ऊपर भी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन ये हेल्थ रिलेटेड साइट है तो हम लोग हेल्थ रिलेटेड साइट और आ, क्या बता फाइनेंस रिलेटेड साइट, ये दोनों, ये जो साइट है ना हम लोग उसको इग्नोर करेंगे एज ए बिगिनर, क्योंकि इसमें गूगल क्या देखता है कि आप एक हेल्थ के बारे में बात कर रहे हैं तो आपका अथॉरिटी क्या है, ठीक है। अगर आप डॉक्टर हो तो आप हेल्थ के बारे में डिस्कस कर सकते हो, लेकिन एज ए blogger आप हेल्थ के बारे में डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि आपका अथॉरिटी नहीं है। क्योंकि देखिए हम लोग जो कंटेंट अपने वेबसाइट में डालेंगे ना वो है कि किसी और का साइट के कंटेंट को रीड करके हुए हम लोग अपने तरीके से अपने कंटेंट में अपने वेबसाइट में डालेंगे, ठीक है। तो हम लोग तो खुद से कुछ ऐसे कुछ एक्सपीरियंस तो नहीं शेयर कर रहे हैं ना, क्योंकि हम लोग दूसरे कंटेंट देख रहे हैं, दूसरे के कंटेंट देख रहे हैं, तो उसके साथ साथ हम लोग अपने कंटेंट लिख रहे हैं, ठीक है। अगर आप डॉक्टर हो तो आपका अपना एक्सपीरियंस होगा, तभी आप अपने मेडिकल के बारे में डिस्कस कर सकते हो, ठीक है। तो blogging में अगर आप आ, एज ए बिगिनर हेल्थ और फाइनेंस नीच में चले गए ना तो उसमें बहुत प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो उस दोनों नीच को आप एज ए बिगिनर उसको स्किप करो। अच्छा, नेचुरल है, टेन नेचुरल है, इसमें क्या है देखते हैं। अच्छा, ten natural to lower blood pressure, ठीक है। तो ये हेल्थ रिलेटेड नीच होगा तो हम लोग इसको स्किप कर देंगे। ये फ्रीलांस वर्क, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे ये ब्रूस ली, ठीक है, ये ब्रूस ली के बारे में डिस्कस कर रहे होगा, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप यहाँ पर देखोगे ना, बहुत सारे ऐसे सैंपल मिलेगा आपको जिसमें कंटेंट का पूरा लिस्ट यहाँ पर शो होगा, ठीक है। उसमें से मैंने आपको जब यहाँ पर लाइव दिखा है ना, आपको नीच का आइडिया, लाखों लाखों नीच का आइडिया मिल जाएगा आपको, ठीक है। सिर्फ आपको इस मेथड को फॉलो करना पड़ेगा। तो ये हो गया हम लोग का मेथड टू। यहाँ पर आते हैं मेथड थ्री। अच्छा, यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर बोला कि अमेजन डॉट कॉम, ठीक है। तो मैं जाता हूँ कि अमेजन में, इसमें जाके इसका जो मेन कैटेगरी है ना, हम लोग उसको ओपन करेंगे। अच्छा, इसमें बहुत सारे कैटेगरी है, कैटेगरी के अंदर सब कैटेगरी भी है। तो हम लोग इसमें देखेंगे, मेरा जो फेवरेट नीश है अमेजन का वो है टूल होम इम्प्रूवमेंट, ठीक है। क्योंकि मेरा बहुत सारे साइट है अमेजन का जिसका मेन नीश ही होगा, नीश ही है कि टूल एंड होम इम्प्रूवमेंट, क्योंकि इसमें बहुत अच्छा अच्छा लगता है मुझे इसमें कंटेंट राइट करने में, ठीक है। क्योंकि अगर हेल्थ रिलेटेड और कुछ फाइनेंस रिलेटेड कंटेंट में डालूंगा ना तो उसमें बहुत सारे स्टडी करना पड़ता है, ठीक है। और हालांकि गूगल उसमें अपडेट में बहुत सारे साइट को डी रैंक भी कर देता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं मोस्ट ऑफ द टाइम इस, इसी टाइप का न्यूज़ पे ऊपर काम करता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो कि इसके साथ साथ बहुत सारे सब कैटेगरी भी है, ठीक है। अप्लायंसेस है, बिल्डिंग सप्लाईज है, इलेक्ट्रिकल हार्डवेयर, ठीक है। तो इसके साथ साथ हम लोग देखेंगे कि हम लोग को इसको नीच का आइडिया मिलता है नहीं। अच्छा, टॉयलेट प्लंजर, अच्छा ये एक, अच्छा टॉयलेट प्लंजर, ये एक नीच का आइडिया मिल गया हम लोगों का। अच्छा, तो ये as a Amazon affiliate marketer we will use best word with it keyword. अच्छा, आप देख सकते हो कि best toilet plunger and brush set, ठीक है। तो इसके अंदर हम लोग फर्दर रिसर्च करेंगे, उसके साथ साथ रिसर्च करते हुए हम लोग कीवर्ड को फाइंड करें। तो ये मेरा कहने का मतलब है कि एक नीश हो गया है टॉयलेट प्लंजर, ठीक है, एक नैरो नीश है। तो उसके अंदर हम लोग जितने भी सारे प्रोडक्ट होगा उसको डिस्कस करेंगे, साइड को साइड में कंटेंट डालते रहेंगे, ठीक है। तो इसमें हम लोग नीश का आइडिया मिल गया, ठीक है। इसमें हम लोग और भी देखेंगे, ठीक है। ये देखिए आप गार्बेज डिस्पोजल, जब मैंने जब साइट बनाया था ना, ये गार्बेज डिस्पोजल यहाँ पर शो हो रहे हैं, ठीक है। ये इसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा है और आ, सेल सेल करने में कमीशन भी बहुत ज़्यादा मिलता है। तब मैंने तब जब मैंने स्टार्ट किए थे उसका अमेजन में कमीशन था एट परसेंट, अभी तो फोर पॉइंट फाइव के आसपास होगा।
अच्छा, उसके बाद हम्म, यूनिवर्सल हाइपरमोशन किट रिपेयर, अच्छा इसको देखते हैं क्या है। All in one kit for to flush valve toilet. अच्छा, इसमें क्या होता है कि आपको प्रोडक्ट का टाइटल एक बार अच्छे तरीके से देखना पड़ेगा, ठीक है। तो प्रोडक्ट के टाइटल अगर अच्छे तरीके से देखोगे ना, इसी में से ही आपको नीश का आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। तो यूनिवर्सल हाइपर ऑल इन रिपेयर, ये फ्लश वाल्व टॉयलेट, ठीक है। तो देखते हैं कि यहाँ पर देख सकते हो कि फ्लश वाल्व टॉयलेट, हाँ हो सकता है कि एक अच्छा खासा नीश हो, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ पर बहुत सारे सर्चेस हो रहे हैं, तो फ्लश वाल्व टॉयलेट एक नीश हो सकता है। तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, फार्दर उसको एनालिसिस करते हुए उसको नैरो डाउन करेंगे और नैरो डाउन करके एक छोटा माइक्रो नीश फाइंड करके उसको कंटेंट डालेंगे, ठीक है। तो आपको आइडिया मिल गया होगा कि अमेजन के अंदर हम लोग नीश को कैसे फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे नीश है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो लाखों का प्रोडक्ट है यहाँ पर, ठीक है, बहुत सारे प्रोडक्ट है। आप एक प्रोडक्ट को टाइटल को अच्छे तरीके से चेक करोगे तो उसका नीश का आइडिया एकदम मिल जाएगा आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो ये था हम लोगों का थर्ड मेथड। अभी हम लोग देखेंगे फोर्थ मेथड। तो यहाँ पर देख सकते हो कि मोशन इन्वेस्ट, यहाँ पर एक साइट फ्लिपिंग का साइट है। यहाँ पर अगर आप साइन अप करोगे ना, ये फ्री का साइन अप होगा, तो आप साइन अप करोगे तो साइन अप करके आप website अवेलेबल पे जाओगे तो इसमें पूरा साइट का लिस्ट मिलेगा आपको। ये जो साइट यहाँ पर दिख रहा है ना, ये सारे के साइट लिस्टेड है, ये सेल करना चाहते हैं। यहाँ पर देख देख सकते हो कि आस्किंग प्राइस इसका two thousand one hundred dollar है, मंथली प्राइस है फिफ्टी नाइन। तो आप देख सकते हो कि मंथली फिफ्टी नाइन डॉलर इनकम कर रहे हैं, उसका सेल प्राइस आप देख सकते हो two thousand around one lakh sixty thousand, ठीक है, अराउंड वन लाख सिक्सटी थाउजेंड के इसका प्राइस यहाँ पर हो रहा है। तो आप इसको ओपन करके भी देख सकते हो, इसका कीवर्ड भी देख सकते हो, उसका नीश आइडिया पूरा पूरा आइडिया मिल जाएगा आपको। यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे साइट है यहाँ पर, आप स्क्रॉल करते रहोगे तो आपको नीश का आइडिया मिल जाएगा। गान्स गाइड डॉट कॉम यहाँ पर देखोगे आप बहुत सारे कीवर्ड मिल जाएगा आपको और साथ साथ नीश भी, ठीक है। तो ये था मोशन इन्वेस्ट के अंदर हम लोग कैसे कीवर्ड को नीश को फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं कि फ्लिपा, ठीक है, जो आ, पहले मैं आपको बोला था कि फ्लिपा में हम लोग अपने website को सेल किए थे, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर सिर्फ साइन अप साइन अप करेंगे नहीं करेंगे तभी चलेगा, ठीक है। यहाँ पर आके website में आके वाला website में जाएंगे और एकदम नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, यहाँ पर रिसेंटली सोल्ड, तो इसका क्या मतलब है, हम लोग उसी साइट को देखेंगे जो ऑलरेडी सेल सोल्ड हो गया, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये साइट सोल्ड हो गया thirty two thousand, sorry the current price divided and, अच्छा थर्टी टू थाउजेंड के अ, ये उसका प्राइस था, ठीक है। तो इस साइट को आप अगर आप चेक करोगे तो आपको नीच का आइडिया मिल जाएगा। अच्छा, मेन हेयर स्टाइल, ये एक अच्छे खासे नीच हो सकता है, ठीक है। तो आप मेन हेयर स्टाइल के अंदर उसको उसको फर्दर रिसर्च करके उसको नैरो करो, उसको नैरो करते हुए उसको कीवर्ड को फाइंड करो, ठीक है। तो मैं फर्दर वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक नीच के अंदर हम लोग नैरो डाउन करके कीवर्ड को कैसे फाइंड कर सकते हैं, लॉन्ग टेल कीवर्ड कैसे फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो सारे के सारे डिस्कशन चलते रहेगा, ठीक है। अभी मैं हम लोग आपको दिखा रहा हूँ कि ये आप देखिए न्यू हेयर स्टाइल, ठीक है, इसका सेल हुआ, अब देख सकते हो ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर, ठीक है, बहुत अच्छा खासा इनकम था इसका। ये सारे के सारी साइट यहाँ पर देख सकते हो और ईजी ईजीली आपको बहुत अच्छा अच्छा नीच का आइडिया मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये था मेथड सिक्स। और लास्ट जो मेथड है ये है कि एच आर एफ टूल्स, ठीक है। H R F free tools का हम लोग यूज़ करते हुए आ, अच्छे खासे कीवर्ड का आइडिया मिल गया होगा। अच्छा, तो यहाँ पर देख सकते हो कि इसमें हम लोग क्या करेंगे, जैसे हम लोग गूगल में ब्रेनस्टॉर्मिंग किए थे ना, इसमें भी हम लोग उसी टाइप का कुछ काम करेंगे, ठीक है। तो मैं मोस्टली यहाँ पर करता हूँ कि अगर हम लोग उसको कैन ऐड करेंगे, ठीक है, तो मैं चाहता हूँ कि एच आर एफ उस कीवर्ड को दिखाए जिस पे कैन वर्ड हो, ठीक है। तो देखते हैं कि कैन वर्ड रिलेटेड कितने साइट कीवर्ड यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो can dog have strawberries, can dog eat apples, can dog eat watermelon, ठीक है। तो इसी टाइप का जो रिपीटेड वर्ड होता है, तो जैसे कि can dog eat watermelon, can dog eat apple, ठीक है। तो हम लोगों का एक नीच हो सकता है कि कैन डॉग, ठीक है। तो कैन डॉग के बाद जो कीवर्ड होगा हम लोग उसको ऐड करते हुए अपने कंटेंट में, अपने वेबसाइट में पोस्ट करते रहेंगे, ठीक है। तो हम लोगों का नीच हो गया डॉग, तो डॉग के अंदर हम लोग क्या नीच कर, क्या फाइंड करेंगे, तो नैरो नीच होगा। तो वो क्या नैरो नीच होगा, कैन डॉग, ठीक है। तो वो डॉग क्या खाता है सिर्फ उसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो डॉग तो डॉग तो बहुत बड़ा नीच होगा, लेकिन हम लोग क्या करेंगे उसका छोटे एक नैरो नीच फाइंड करेंगे, जैसे कि डॉग क्या खाते हैं, ठीक है, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। तो ये हो गया कि क्या न, तो हम लोग उसके साथ साथ और भी कुछ ऐड कर सकते, जैसे कि फायर, ठीक है, उसमें हम लोग डाल सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर देख सकते हो where did the Titanic sink, ठीक है। इसी तरह आपको बहुत सारे कीवर्ड का आइडिया मिल गया होगा, ठीक है, कीवर्ड और नीच, जैसे कि where did where did the Titanic sink, ठीक है। अगर आप गूगल में आओगे ना, यहाँ पर देख सकते हो व्हेयर डिड, आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये जो ब्रेनस्टॉर्मिंग का प्रोसेस है ना, अगर आप अच्छे तरीके से सीख जाओगे बहुत अच्छा अच्छा नीच मिलेगा आपको, और ऐसे नीच आपको मिल जाएगा उसका कोई कंपटीशन भी नहीं होगा, ठीक है। कंपटीशन का नहीं होगा इसका मतलब मैंने बोल रहा कि एक भी साइड नहीं है गूगल में, ऐसे नहीं है, ठीक है। कंपटीशन बहुत कम है, इसका मतलब है कि आप जिस नीच पर काम कर रहे होगे उसका कंपटीशन बहुत कम है, ठीक है। क्योंकि देखिए हम लोग नीच साइट के ऊपर काम कर रहे हैं, नीच साइट के ऊपर काम, इस, इसका मतलब है कि एक बहुत बड़ा कैटेगरी है, उसके अंदर एक छोटे कैटेगरी के लेके हम लोग साइड में कंटेंट पब्लिश करेंगे, और जो बड़े अथॉरिटी साइट है ना वो छोटे बड़े बहुत सारे कंटेंट को उसको एक साथ कवर करेंगे। तो हम लोगों के साथ उस उन, उस साइड के साइड के यही फ़र्क है कि वो जब साइट को कवर करेंगे ना वो बहुत सारे कंटेंट को एक साथ कवर करेगा, और हम लोग गूगल में सिर्फ एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर ही अथॉरिटी क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया कि आ, एक सब नीश, सॉरी एक माइक्रो नीश और ब्रॉड नीश के अंदर डिफरेंस, ठीक है। तो ऑलवेज एज ए बिगिनर और हम लोग अगर माइक्रो नीश को टारगेट करेंगे तो बहुत बहुत कम कंटेंट में इन्वेस्ट करते हुए हम लोग साइट को रैंक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया कि कैन. अच्छा, इसमें हम लोग क्वेश्चन में जाएंगे तो क्वेश्चन रिलेटेड बहुत सारे कीवर्ड यहाँ पर मिल सकते हैं हम लोगों का, ठीक है। तो आप यहाँ पर कुछ भी साइट सर्च कर सकते हैं, जैसे कि व्हाट, तो व्हाट रिलेटेड जितने भी सारे कीवर्ड होगा लॉन्ग टेल कीवर्ड यहाँ पर यहाँ पर दिख सकता है। अच्छा, what what it is to what is the time, अच्छा what does three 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 mean, आपके सामने मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। एक अच्छा खासा नीश हो सकता है, what does three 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 mean, ठीक है। तो नीश क्या होगा, व्हाट डज, ठीक है। तो आपके सामने मैं ये आपको दिखाता हूँ व्हाट डज, ठीक है। तो आपका वेबसाइट का थीम यही होगा कि व्हाट डज रिलेटेड जितनी भी सारे टॉपिक होगा आप उसको फर्दर रिसर्च करते हुए कंटेंट को रेडी करोगे, ठीक है। तो ये था हम लोगों का last methods. So I hope कि नीश फाइंड करने में आपको जितना प्रॉब्लम पहले आ रहा था ना, ये पूरा के प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो गया होगा। और उसके अलावा और भी कोई इशू और डाउट हो आपके मन में तो इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो, और मेरा जो Telegram Channel है उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो और अपना प्रॉब्लम उसमें शेयर भी कर सकते हो। और हाँ, आ, मैं जो यहाँ पर सिक्स मेथड आपको बताया, इस मेथड को फॉलो करते हुए आप एक अच्छे खासे नीश को रेडी करो और जितने भी सारे नीश आप पर नोट डाउन करते रहो, ठीक है। जब तक कि हम लोग फर्दर जब वीडियो बनाएंगे कीवर्ड रिसर्च का, तो आप उस वीडियो को देख के आपके नीश के अंदर कीवर्ड को फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो अगर इस वीडियो को आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ साथ और इस चैनल को भी सब सब्सक्राइब कर लो। और हाँ, जो एज ए बिगिनर एसईओ सीखना चाहता है, blogging सीखना चाहते हैं, उसके साथ इस वीडियो और इस चैनल को भी शेयर करते रहो ताकि वो भी बेनिफिट ले सके, वो भी ऑनलाइन में अपना जर्नी स्टार्ट कर सकते। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो पर जहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे कीवर्ड रिसर्च के बारे में। Thank you.